नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ रिलेटेड वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेट्रिजिन, levocetrizine और montelukast के बारे में। लोग पूछते हैं कि levocetrizine क्या है, levocetrizine के side effects क्या है, levocetrizine का यूज़ क्या है। Same cetirizine use, side effects, और यहाँ पे आखिरी चीज़ जो अभी के मार्केट में बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं और फ्यूचर में भी यूज़ ज़्यादा होगा, और वो होता है montelukast. Montelukast के यूज़, montelukast के साइड इफेक्ट डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर कंपैरिजन आपको बता देते हैं। देखो ये सारे जो मेडिसिन हैं, सेट्रिजिन इस सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे, सेट्रिजिन, उसके बाद levocetrizine, उसके बाद montelukast, ठीक है। बहुत कॉमन मेडिसिन है जो कि एलर्जी कंडीशन को ठीक करने के लिए दिया जाता है। अब एलर्जी कंडीशन जो फीवर, जुखम के आ, मतलब आ, फीवर जो बुखार के साथ एसोसिएट होता है, जैसे कि स्नीजिंग, रनी नोज, नाक से पानी, और स्नीजिंग जो होता है उसके साथ साथ लाल हो जाना मुंह, रैश आना, ये सारे एलर्जेटिक कंडीशन है। अब एलर्जी बाहर से भी दिख सकता है और अंदर भी एलर्जिक रिएक्शन होता है। बाहर से दिखने वाले एलर्जेटिक रिएक्शन जनरली रैश के तौर पे आते हैं, स्किन पे लाल लाल डॉट रैश हो गया, ठीक है, वहाँ पे खुजली होना, जलन होना, ये एक एलर्जी की सिम्टम है जो कि स्किन के ऊपर देखा जाता है। और एलर्जी की कुछ सिम्टम है जो अंदर होता है, जो कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होता है, ठीक है, जिस ट्रैक्ट के यूज़ करके हम सांस लेते हैं उस ट्रैक्ट में होता है। उस ट्रैक्ट में अंदर सूजन हो जाता है, उसके कारण ट्रैक्ट का जो विड्थ है वो कम हो जाता है, जिसके कारण ब्रीदिंग करने में, सांस लेने में दिक्कतें होता है, सांस फूलने लगता है, उसके कारण आपको सांस लेने में दिक्कतें होता है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये तीन आ, ये दो प्रकार के एलर्जेटिक कंडीशन होता है। तो जो सेट्रिजिन है, सेट्रिजिन और levocetrizine, वो एलर्जी को प्रिवेंट करता है। मतलब ज़्यादातर केसेस में जो बेसिक से लेकर मॉडरेट का एलर्जी का सिम्टम होता है, जो कि स्किन के ऊपर रैश होना, लाल रैश, खुजली होना, ये सारे चीज़, ये घटाने में बहुत काम अच्छे तरीके से काम करता है सेट्रिजिन और levocetrizine. अब बात करें सेट्रिजिन levocetrizine के कंपाउंड में, देखो सेट्रिजिन और levocetrizine दोनों ही सेकेंड क्लास, जो नेक्स्ट जनरेशन और सेकेंड जनरेशन एंटीहिस्टामिन ड्रग बोला जाता है। एंटीहिस्टामिन ड्रग क्या होता है? ये जितना भी एलर्जी के बात हम कर रहे हैं कि लाल रैश होना, खुजली होना, या फिर अंदर के तरफ का ये एयरवे कंस्ट्रिक्ट हो जाना, ये सारे के सारे एलर्जी का सिम्टम्स होता है बॉडी में जब इम्यून सिस्टम की सेल हाइपर एक्टिव हो गया। मतलब बाहर से एंटीजन, जो फॉरेन इन्वेडर चीज़ होता है, जो बैक्टीरिया हो, वायरस की बॉडी पार्ट हो, वो अंदर आता है, वो एंटीजन है, उसको इम्यून सिस्टम परखता है एज अ फॉरेन पार्टिकल और उसको मार गिराता है, उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। वो नेचुरल है। मगर कब शरीर में ऐसा भी होता है कि ऐसा कुछ बाहर से आ गया जो उतना हानिकारक है नहीं, जैसे कि पोलन, ठीक है, जैसे कि एनिमल हेयर, एनिमल डैंडर बोलते हैं। जैसे कि घर में अगर कोई, बहुत से लोगों में ऐसा होता है कि वो डॉग या फिर आ, मतलब कुत्ते और बिल्ली, उसका जो आ, हेयर आता है बॉडी का, वो अगर बाहर एयर में उड़ रहा है तो उससे अंदर ना, नाक से अंदर चला जाता है, तो उसको वो भी फॉरेन है, मगर उससे कोई मतलब वो तो वायरस नहीं है, बैक्टीरिया नहीं है, कोई डैमेज करेगा, राइट। मगर फिर भी इम्यून सिस्टम उसको फॉरेन मानता है, उसके खिलाफ रिस्पॉन्स करता है। तो उसके खिलाफ जो रिस्पॉन्स करेगा इम्यून सिस्टम, ये रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसके कारण नियर उसके इर्द गिर्द का जो सेल है वो डैमेज होता है। तो यहाँ पर बॉडी वो जो इम्यून सिस्टम का सेल है, खास के एक सेल जिसको बोला जाता है मैस्ट सेल्स, ठीक है, मैस्ट सेल के अंदर बहुत छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं, उसके अंदर हिस्टामिन, ल्यूकोट्रीन बोल के केमिकल फैक्टर्स रहता है। तो जब भी बॉडी हाइपर एक्टिव हो जाएगा ये सारे एनिमल डैंडर पोलन इसके खिलाफ, तो वो मैस्ट सेल के अंदर रहने वाले वो पैकेट्स जाके बाहर डिप्लॉय हो जाएगा, उसके अंदर रहने वाले सारे हिस्टामिन ल्यूकोट्रीन बाहर आ जाएगा। और जब भी हिस्टामिन ल्यूकोट्रीन बाहर आ जाएगा तो बॉडी में एलर्जी की जो सिम्टम है वो दिखने लगेगा, जो आंख लाल हो जाएगा, आपको हर वक्त ऐसे खुजली होगा आंख में, जैसे लगेगा ऐसे हर वक्त खुजली हो रहा है, शरीर के अलग अलग हिस्से में लाल रैश हो जाना और सांस लेने में दिक्कतें हो जाना, ये सारे चीज़। ल्यूकोट्रीन जब आता है उससे सांस लेने में दिक्कत ज़्यादा होता है और आपको इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, आपको यहाँ पे इंजेक्शन देना पड़ता है एंटी ल्यूकोट्रीन या फिर एंटी ल्यूकोट्रीन ड्रग देना पड़ता है। एंटी ल्यूकोट्रीन जो ड्रग होता है वो है montelukast, ठीक है, जो ल्यूकोट्रीन रिसेप्टर का एनालॉग होता है। क्या आता है और डिटेल में नहीं जानना है आपको, सिर्फ यही जानना है कि वो ल्यूकोट्रीन का जो इंपैक्ट है वो कम करता है बॉडी में, जिससे कि आप सांस ठीक से ले पाओ। इसीलिए जो एस्थमा का पेशेंट्स हैं उनमें एस्थमा प्रॉब्लम होता है, वही बाहर से को पोल्यूशन पॉल्यूटेंट आ गया, धूल, उसके साथ साथ पोलन ग्रेन ये वो अंदर चला गया, उसके कारण हो रहा है एलर्जी, उसको प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए यहाँ पर montelukast देना पड़ता है, ठीक है, montelukast. तो एग्जाम्पल उसके तौर पे एक मेडिसिन montek lc बहुत फेमस मेडिसिन है सन फार्मा द्वारा। अब बात करते हैं बाकी दो, सेट्रिजिन, Levocetrizine, वो किसको ब्लॉक करता है? वो हिस्टामिन रिलीज को ब्लॉक करता है। तो वो किस चीज़ को ब्लॉक करेगा? फिर से वो स्किन के ऊपर रेड रैश होना, वो खुजली होना, ये सारी चीज़ को घटाने में मदद करेगा, क्योंकि वो हिस्टामिन को बंद कर देता है रिलीज होना। तो यहाँ पे ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है सारे प्रकार का एलर्जी को कंट्रोल करने के लिए। ये दोनों ड्रग ही एंटी एलर्जेटिक ड्रग है, एंटी एलर्जेटिक मेडिसिन है। अब यहाँ पे बात होता है कि एंटी एलर्जेटिक मेडिसिन तो हो गया, अब ये प्रकार भेद क्यों है? देखो, अगर इसका पोटेंसी देखे, काम करने का तरीका देखे, तो एस्थमा के लिए इंपॉर्टेंट है montek lc, मतलब montelukast. और यहाँ पे अगर बात करें कि नॉर्मल बेसिक एलर्जी रिएक्शन हो गया, रैश वगैरह हो गया, जो कुछ खाना खाने से हो सकता है वगैरह हो सकता है, जो लाइफ थ्रेटनिंग ना हो, अंदर की तरफ कोई ऐसे नहीं है, सिर्फ स्किन पे दिखा दे रहा है, तो वहां पर आप सेट्रिजिन, Levocetrizine ले सकते हो।
अब सेट्रिजिन लेवोसेट्रिजिन में भी क्या डिफरेंस है? देखो सेट्रिजिन लेवोसेट्रिजिन एक ही तरीके से काम करता है, मगर लेवोसेट्रिजिन का जो काम करने का पोटेंसी है वो सेट्रिजिन से थोड़ा ज़्यादा है और उसका जो ड्यूरेशन है काम करने का वो थोड़ा ज़्यादा है। तो सेट्रिजिन पहले आया था, उसके बाद लेवोसेट्रिजिन आया, अब उसके बाद montelukast आया। montelukast दिया जाता है वो कंडीशन में जब शरीर में सांस लेने में दिक्कत हो रहा है एलर्जी के कारण, तब जाके montelukast ज़्यादा काम करता है। और सेट्रिजिन levocetrizine जनरली अगर बहुत सिंपल सा एलर्जेटिक है कंडीशन वहाँ पे दिया जाता है, montelukast वहाँ पे नहीं दिया जाता है। इन तीनों मेडिसिन में montelukast का प्राइस सबसे ज़्यादा है, सेट्रिजिन बहुत कम प्राइस में अवेलेबल है। और एक बात, इसका साइड इफेक्ट्स अगर देखें तो सेट्रिजिन levocetrizine में एक साइड इफेक्ट रहता है जिसमें और तीनों प्रकार के मेडिसिन में ही होता है, उसमें कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, उसमें डायरियल टेंडेंसीज भी हो सकता है कुछ इंसान में, उसमें आ, कुछ ड्रॉजीनेस हो सकता है, ऐसे स्लीपीनेस, नींद आना ऐसा हो सकता है, ठीक है। ये सब नींद आने की जो प्रॉब्लम है वो पर्टिकुलरली सेट्रिजिन levocetrizine में होता है, मगर montelukast में जनरली नहीं होता है, ठीक है। तो ये सारे डिफरेंस हो गया सेट्रिजिन, levocetrizine और montelukast के बारे में। तो सारे के सारे एलर्जी की मेडिसिन के बारे में डिटेल हमने बात कर चुके हैं। एलर्जी अगर बॉडी में हो रहा है तो उसका मेडिसिन आप ट्रीटमेंट करके ले सकते हो, बहुत सिंपल मेडिसिन है और अवेलेबल भी, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.